हेलो एंड नमस्कार मित्रों, हम लेकर आए हैं फिर से आप लोगों के लिए रेलवे एग्जाम 2021 जो कि ग्रुप डी का अब शुरू ही होने वाला है, उसके लिए मैथमेटिक्स के प्रीवियस ईयर के प्रश्न। तो अभी हम देखेंगे कुछ मिक्स्ड प्रश्नों को जो रेलवे के ग्रुप डी के एग्जामिनेशन में 2018 में पूछे गए थे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस सेशन को। अपना पहला सवाल क्या कह रहा है, तो पहला सवाल है कि एक परीक्षा में परन ने तिरसठ अंक प्राप्त किए जो कि चौरासी प्रतिशत अंक प्राप्त करने के बराबर थे। तो मान लेते हैं कि एक्स अंकों की परीक्षा थी और उसका चौरासी प्रतिशत जो है वो प्राप्त हुआ है परन को, जो कि तिरसठ है। तो निश्चित रूप से आप जब देखोगे तो इक्कीस तिया तिरसठ और इक्कीस चौका चौरासी होता है और चार से सौ चला जाएगा पच्चीस बार में, और पच्चीस को जब तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा पचहत्तर। मतलब यहाँ पर जो एक्स की वैल्यू वो कितनी निकल रही है, पचहत्तर। मतलब एग्जाम कितने नंबर का था, तो वो पचहत्तर नंबर का था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न कह रहा है कि एक 160 मीटर लंबी ट्रेन 740 मीटर लंबे पुल को 40.5 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की गति क्या है। बहुत ही आसान प्रश्न है। तो देखो पहली बात है कि ट्रेन की लंबाई जो भी है उसे आप लिख लीजिए 160 है। अब कह रहा है कि पुल कितना लंबा है, तो 740 मीटर लंबा है, तो मैंने उसे भी लिख लिया है। टोटल समय कितना लग रहा है, 40.5 सेकेंड, तो मैंने इसको भी लिख लिया है 40.5 सेकेंड। और ट्रेन की गति निकालनी और आंसर देखोगे तो आंसर प्रति किलोमीटर में दिया हुआ है, मतलब किलोमीटर प्रति घंटे में दिया हुआ है। आपको क्या करना होगा, इसको बदलने के लिए सीधी बात है, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति आवर में ले जाने के लिए अठारह बटा पाँच से गुना भाग करना पड़ता है, तो हम लोग इसको गुना करने वाले हैं। अब बात होती है कैलकुलेशन की। चलिए कैलकुलेशन बहुत जल्दी शुरू करते हैं। तो 160 प्लस 740 देखोगे तो ऊपर में हो जाएगा 900, नीचे 405 कर देते हैं और पॉइंट के बदले ऊपर में एक जीरो हम ऐड कर देते हैं और इधर हो जाएगा अठारह बटा पाँच। ठीक है, अब जो काट पीट करना है आप काट पीट कीजिए। काट पीट करने से क्या होगा देखते हैं। तो हमने क्या किया, सबसे पहले इसको काट पीट किया, मैंने काटा नौ दूना अठारह और इसको काटा नौ चार का छत्तीस और नौ पचा पैंतालीस, मतलब पैंतालीस बार में चला गया। अब पैंतालीस से नौ हज़ार को जब काटेंगे तो दो बार में नब्बे, तो ये दो सौ बार में चला जाना है। पाँच से जब दो सौ को काटेंगे तो ये चालीस बार में चला गया और चालीस को जब दो से गुना करेंगे तो चालीस दूना कितना होता है, अस्सी होता है। आप देखो यही आंसर भी है, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा। बहुत अच्छी बात है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि यदि किसी परीक्षा में सफल होने के लिए चौंतीस प्रतिशत अंक पाने की आवश्यकता है तो 40 में से कितने अंक की आवश्यकता होगी। देखो ये बेसिक सा एकदम प्रश्न है कि 40 का आप जब 34% निकाल लोगे आपको हूबहू आंसर मिलेगा जो आंसर आना चाहिए। तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, 40 को 34 से जब गुना करेंगे तो गुना होकर आएगा 136, 10 से भाग लगाएंगे तो एवरेज निकलेगा 136। ठीक है, तो मतलब 13.6 is our right answer, जो है इस प्रश्न का सही जवाब।
अगला प्रश्न एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है, रेलवे का, रेलवे से रिलेटेड प्रश्न है। सवाल है कि एक ट्रेन ने 140 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में पार किया, ठीक है। तो प्लेटफॉर्म की लंबाई तो 140 है, ट्रेन की लंबाई नहीं दिया तो एक्स मान लेते हैं। कितने देर में पार कर रहा है, तो 15 सेकंड में पार कर रहा है। फिर उसी ट्रेन ने 180 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, मतलब फिर से ट्रेन की लंबाई नहीं है तो एक्स ही मानेंगे क्योंकि सेम ट्रेन है, और इस बार उसने समय लिया है कितना का, तो 17 सेकंड का लिया है। तो मित्रों अब निश्चित रूप से क्या करना होगा, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना होगा। जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो, मतलब जब आप 17 को 140 से गुना करोगे then you will got three two three eight zero. 17 को जब आप एक से गुना करोगे तो सत्रह एक्स हो जाएगा, और इधर जब 15 को आप 180 से गुना करोगे तब आपको 2700 मिलेगा, और इधर 15 को जब एक से गुना करोगे तो पंद्रह एक्स मिलेगा। ओवरऑल क्या होगा कि 15 से सत्रह एक्स घटेगा तो इधर दो एक्स हो जाएगा, और इधर 2700 से 2380 जाके जब घटेगा तो ये 320 हो जाएगा। मतलब एक्स बराबर निकल जाएगा 160, मतलब ट्रेन की लंबाई कितनी है 160। अब तो ये बहुत आसान है, जब ट्रेन की लंबाई हमें पता है और प्लेटफॉर्म की लंबाई हमको पता है, मतलब 160 प्लस 140 जब कर दिए तो पता चला कि 300 मीटर की ट्रैवलिंग हुई है, और ये 300 मीटर की ट्रैवलिंग कितने समय में हुई है, तो 15 सेकंड में हुई है। मतलब कितना स्पीड हो गया, 20 मीटर प्रति सेकंड की स्पीड हो गई है। और 20 मीटर प्रति सेकंड को आप ले जाओगे जब किलोमीटर प्रति आवर में, तो 20 गुना अठारह बटा पाँच, पाँच चौका बीस और अठारह चौका बहत्तर, मतलब आप देखो बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा जो आंसर है वो बिल्कुल ही सही जवाब है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अरे वाह, ये तो एकदम शानदार सा प्रश्न है। करते हैं इस प्रश्न को भी, देखते हैं कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होने जा रहा है। कह रहा है कुछ आंकड़ों के प्रेक्षणों का योग इतना है, ठीक है, कुछ क्या 15 प्रेक्षणों का योग दे दिया है कितना है। यदि आंकड़ों का माध्य x है तो बहुत आसान कर दिया ये तो, कि 434 प्लस एक्स जो कि 15 का एक औसत है या माध्य इसका निकालते हैं तो वो कितना निकलना चाहिए, x निकलना चाहिए। तो निश्चित रूप से आप करोगे कि 434 प्लस एक्स बराबर पंद्रह एक्स के है। अब ये वाला x उधर जाएगा तो चौदह एक्स हो जाएगा, मतलब 434 बराबर किसके है, चौदह एक्स के है। तो क्या आप x नहीं लगा लोगे, डिवाइड लगा के बिल्कुल लगाओगे, तो चार तिहाई चौदह तिहाई बयालीस और एक, मतलब इकतीस बार में ये कटेगा, तो अपना आंसर क्या होने वाला है, जी हाँ बिल्कुल इकतीस ही होने वाला है, जो है बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि एक पंखा चार प्रतिशत की हानि पर जब बेचा गया तो वो छत्तीस सौ रुपये का बेचा गया है, ठीक है। तो निश्चित रूप से अगर चार प्रतिशत की हानि है तो सामान सौ का माल छियानवे में चला गया है, तो छियानवे का वैल्यू है अगर छत्तीस सौ, तो एक का वैल्यू आप यहाँ से निकाल लो, ठीक है। और जब एक का वैल्यू निकल जाएगा तो कैसे निकलेगा, तो छत्तीस सौ बटा छियानवे करना पड़ेगा। जब एक का वैल्यू निकलेगा तो फिर हम सौ का निकाल लेंगे, क्योंकि वस्तु तो अपने आप में सौ होती है, हंड्रेड परसेंट होती है कोई भी चीज़, तो इसको गुना कर देंगे सौ से। ओवरऑल जब आप इसको गुना भाग लगाओगे तो आपको ये काटने पीटने के बाद आएगा सैंतीस सौ पचास, ठीक है। अब ये सैंतीस सौ पचास रुपये का कोई खरीद का सामान है और अगर उसे बयालीस सौ में बेचे तो क्या फ़ायदा होगा, अब ये सवाल पूछ रहा है। तो चलिए आपको सिखाते हैं सैंतीस सौ पचास का सामान जब बयालीस सौ में बिके तो क्या फ़ायदा होगा। तो देखो बयालीस सौ में बिक रहा है, सामान का क्रय मूल्य है सैंतीस सौ पचास और आपको प्रॉफिट परसेंट निकालने आता है, नीचे में क्रय मूल्य ही लिखते हैं और गुना सौ कर देते हैं, तो ऊपर में घटाओगे तो ढाई सौ प्लस दो सौ साढ़े चार सौ बटा सैंतीस सौ पचास गुना एक सौ। ओवरऑल जब मित्रों आप कैलकुलेशन करोगे then you will got approx twelve percent is the right answer. और आप देखो यहाँ पे आंसर भी दिया है बारह परसेंट लगभग यहाँ पर लाभ हो रहा है, जो बिल्कुल ही सही जवाब है। कहीं से कोई भी प्रॉब्लम ऐसे प्रश्नों में आपको नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल कह रहा है कि नीरज 10 किलोमीटर तथा 20 किलोमीटर की दो दूरियों को एक और पाँच घंटे में तय करता है, तो संपूर्ण यात्रा के लिए नीरज की औसत गति क्या है। तो देखते हैं 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर की दो दूरी है, समय है एक घंटा और पाँच घंटा, मतलब कि 30 किलोमीटर की दूरी छः घंटे में हुई, तो एवरेज उसकी स्पीड कितनी हो गई, तो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा हुई, जो बिल्कुल ही सही जवाब है। मित्रों ऐसे प्रश्नों को कभी भी गलत मत करना, नहीं तो अपने आप में एक लालछन लग जाएगा, एक बहुत बड़ा पीड़ा आपको हो जाएगा फिर तो। अगला प्रश्न है कि इतने सारे संख्या दिए गए हैं, आपको क्या करने को कह रहा है, आपको कह रहा है कि x का मान निकालो, ये x है, ठीक है। तो कह रहा है तेईस प्लस सत्ताईस प्लस उनतीस प्लस छत्तीस प्लस सैंतालीस प्लस एक्स का जो औसत है, मतलब बाई सिक्स करें क्योंकि एक दो तीन चार पाँच छः संख्या है, वो कितना दे दिया है, तो वो दे दिया है पैंतीस के बराबर है। तो हमको क्या करना है, सबको जोड़ के एक्स निकालेंगे, तो इन सबको जब जोड़ेंगे तेईस प्लस सत्ताईस प्लस उनतीस प्लस छत्तीस प्लस सैंतालीस, तो ये सब जुड़ने के बाद आने वाला है एक सौ बासठ प्लस एक्स है तो एक्स कर देंगे। पैंतीस को छः से गुना करेंगे, पैंतीस को जब छः से आप गुना करोगे तो ये गुना होकर आ जाएगा दो सौ दस। तो निश्चित रूप से आप दो सौ दस से जब एक सौ बासठ को घटाओगे तो एक्स निकलेगा, और एक्स हमारा कितना निकलेगा घटने के बाद, तो अड़तालीस निकलेगा, जो है बिल्कुल ही सही जवाब। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न एक बहुत ही आसान वर्क एंड डिस्टेंस कह सकते हो आप, काम का कह सकते हो, काम का एक प्रश्न है कि 40 मैकेनिक एक बाइक की मरम्मत छब्बीस छप्पन दिन में करते हैं, ठीक है। तो 40 मैकेनिक छप्पन दिन में करते हैं, तो टोटल काम तो आपको पता चल गया कि भैया इतने दिन का काम है। तो 32 मैकेनिक उसी को कितने दिन में करेंगे, तो एक्स दिन में करेंगे। अब बस आप इसे बनाइए, अब इसमें कोई दिमाग तो लगाना है नहीं। हमने क्या किया, इसको आठ के पहाड़ा से काटा, आठ चौका बत्तीस और आठ पाँच चालीस, इसको काटा तो चौदह चौका छप्पन और चौदह पचे कितना होता है सत्तर, मतलब कि कितने दिन लगेंगे अगर बत्तीस मैकेनिक काम करेंगे तो सत्तर दिन लगेंगे, जो है बिल्कुल ही सही जवाब। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न कह रहा है कि 16 मजदूर प्रतिदिन 8 घंटे काम करके एक इमारत को बत्तीस बत्तीस दिन में गिराते हैं, ठीक है। तो 16 मजदूर 8 घंटा और 32 दिन काम करेंगे तो इमारत गिर जाएगा। अभी क्या कह रहा है कि 24 मजदूर 12 घंटे काम करके कितने दिन में गिराएंगे, तो एक दिन में गिराएंगे मान लेते हैं। अब तो भाई काट पीट का काम है, चलिए शुरू कीजिए। आठ दूनी सोलह, आठ तिहाई चौबीस, अभी क्या बच गया, ये बारह है और इधर ये आठ है, तो फिर से काटते हैं इसको, तो चार दूनी आठ और चार तिहाई बारह, मतलब इधर आ गया दो दूनी चार, और चार को जब आप बत्तीस से गुना करोगे तो हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस, और इधर हो गया तीन तिहाई नौ, तो मतलब x बराबर कितना हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस बटा नौ, जो बिल्कुल ही दिया हुआ है, यही है हमारा सही प्रश्न का उत्तर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है, थोड़ा छोटा है, मैं लीजिए जूम कर देता हूँ। अब देखते हैं क्या है। कह रहा है बारह व्यक्तियों के एक कार्य के आधे को नौ दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है। तो बारह व्यक्ति नौ दिन में कितना काम कर रहा है, तो आधा काम कर रहा है, तो पहले पता करते हैं आधा काम है कितने के बराबर, तो बारह नमा एक सौ आठ, तो एक सौ आठ क्या है, आधा काम है। तो जब इसको दो से गुना कर देंगे तब तो ये पूरा काम हो जाएगा ना, तो पूरा काम कितना हो गया, तो ये दो सौ सोलह हो गया पूरा काम। कह क्या रहा है, कितने व्यक्ति समान कार्य को छः दिन में पूरा कर सकते हैं, तो भैया बहुत आसान है, दो सौ सोलह को छः से भाग लगा लो तो छः तिया अट्ठारह और छः छः का छत्तीस, मतलब छत्तीस व्यक्ति जो हैं इस काम को छः दिन में पूरा कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न भी एक औसत का प्रश्न है। क्या कह रहा है कि पैंतीस उनचालीस इकतालीस, लो लिख देता हूँ, प्लस छियालीस प्लस सैंतालीस प्लस एक्स, तो टोटल कितने संख्या हो गए, छः हो गए, का औसत कितना दिया है, तो अड़तीस दिया है। तो भैया तो बहुत आसान चीज़ हो गया ये तो। अभी क्या है कि इनका हम लोग सम टोटल निकालें तो सबको जोड़ने पे कितना आ रहा है, तो आ रहा है one eighty eight plus x, और ये छः को अड़तीस से आप गुना कर दो तो अड़तीस गुना छः कितना निकलता है उसको भी हम देख लेते हैं, तो दो सौ अट्ठाईस निकलता है, ठीक है। तो अभी क्या है कि एक सौ अट्ठासी को दो सौ अट्ठाईस से गिना लो, आपको एक्स निकलेगा, और एक्स कितना निकलेगा, ऑलमोस्ट चालीस निकलेगा, जो है अपना बिल्कुल ही सटीक आंसर, जो रेलवे के ग्रुप डी के प्रीवियस ईयर के आंसर शीट में भी आया था। मित्रों अभी जिस प्रकार से हम आपकी मदद कर रहे हैं आपके ग्रुप डी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को डेली लाकर, कुछ इसी प्रकार से आशुतोष शुक्ला ऑफिशियल, जिस पे आपका टेलीग्राम चैनल है, जिस पे आपका यूट्यूब चैनल है, वो आपके Unacademy चैनल पर भी आता है, और इसमें आपको साथ मिलता है प्रवीण नारवारिया सर का, जो लेकर आते हैं आप लोगों के लिए डेली अच्छे अच्छे प्रीवियस ईयर्स के मॉक टेस्ट, जो चार घंटों का अलग अलग टाइमिंग में टेस्ट होता है। आप इनसे जुड़िए और फ़ायदा उठाइए। और इतना ही नहीं, जब आपको लगे कि ये तैयारी पूरी हो चुकी है, जब आपको लगे कि मुझे और कुछ ज़्यादा जानना चाहिए, तो आप Unacademy से किसी कोर्स को परचेज करते समय हमारे इस कोड को जब अप्लाई करते हैं, जो है AS2021, तो आपको मिलता है पूरे के पूरे Unacademy के कोर्स पे दस प्रतिशत की छूट, जो आपको करता है आपके पढ़ाई में फाइनेंशियल असिस्टेंस, मतलब मदद। मैं बता दूं क्लासेस की टाइमिंग क्या है। हमारी जो पहली क्लासेस हो रही है Unacademy पे वो जनरल साइंस की है, लाइव मॉक टेस्ट होता है, टाइमिंग होती है पाँच बजे की। अपनी जो दूसरी क्लास है वो मैथ्स की लाइव मॉक टेस्ट होती है, टाइमिंग होती है सात बजे रात की, सात बजे शाम के बेसिकली कहें तो। तीसरी क्लास होती है रीजनिंग की, जिसकी टाइमिंग होती है नौ बजे रात की। और तीसरी चौथी जो क्लास होती है वो होती है चौथी क्लास स्टैटिक जीके की, जिसकी टाइमिंग होती है दस बजे। तो आप जुड़ें और अपने रात को, रात के सपने को भविष्य के सपने में तब्दील करें, मतलब जल्द से जल्द सिलेक्शन पाएँ। बस यही है हमारा आप लोगों से सहयोग कि आप सफल होंगे तभी हम ही सफल हो पाएंगे। अगली बात यह है कि अनिल सर के पास 9 साल का एक्सपीरियंस है। अरे भैया इतना एक्सपीरियंस है कि आपको आराम से किसी भी एग्जाम को क्रैक करवा सकते हैं, बस कर लो। और अगर आपको लगता है कि इसके अलावा भी कोई मदद चाहिए तो आप Unacademy से कोई भी कोर्स खरीदो, हमारे इस कोड को अप्लाई करो और पाओ 10% की छूट। बढ़ते हैं आगे। अपना अगला सवाल कह रहा है कि अध्यापक के वजन को शामिल करने पर 24 छात्रों के एक समूह का औसत वजन 2 किलोग्राम से बढ़ जाता है। ठीक है, तो 24 छात्रों का वजन जो है जब उसमें अध्यापक का वजन शामिल कर लें तो कितने किलो से बढ़ जाता है, तो भैया कह रहा है कि 2 किलो से बढ़ जाता है। यदि 24 छात्रों के समूह का आंतरिक वजन 30 किलो है तो मतलब 30 किलो जो वजन था इसमें 2 किलो बढ़ रहा है, मतलब अब वजन कितना हो जा रहा है, 32 किलो हो जा रहा है। किसके वजन को शामिल करने से, तो अध्यापक। तो 24 छात्र प्लस एक अध्यापक मतलब 25 हो गए। तो हम पता करते हैं कि इन 25 का टोटल वजन कितना हुआ, तो पता चला कि टोटल वजन हुआ 800 केजी। जबकि पहले ये वजन कितना था, जब इनका वजन, जब इनका औसत कितना था 30 किलो था और टोटल कैंडिडेट 24 थे, तो पता चला कि पहले ये वजन था 720। तो आराम से आप घटा लो, पता चलेगा टीचर का वजन कितना है, तो 80 किलो है। देखो बिल्कुल ही सही जवाब है जो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने भी दिया है, RRB Group-D के एग्जाम्पल में भी दिया है, आंसर में भी दिया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि एक व्यक्ति ने चीनी के बैग के 12 बैग पे इतना प्रति बैग की दर से, 8 बैग इतने प्रति बैग की दर से और 10 बैग इतने प्रति बैग की दर से खरीदे, तो सब बैग का औसत मूल्य क्या है। बहुत आसान है, आप क्या करो, 12 बैग को 1200 रुपये से गुना करो, 8 बैग को 1500 रुपये से गुना करो और 10 बैग को 2100 रुपये से गुना करो। अब टोटल देख लो कि कितने बैग हैं, तो 12 bag, 8 bag, 20 bag, 20 bag, 10 bag, 30 bag. अब इसको आप गुना भाग करके 30 से जब भागा लगाते हो तो आता है आपको बिल्कुल सही जवाब। बेसिकली गुना भाग करके जब आप एडिशन करोगे तो यह आएगा 47,400 और जब आप इसे 30 से भाग लगाओगे then you will get 51580 which is our right answer. Okay guys, move करते हैं अगले प्रश्न की ओर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन एक परिमेय संख्या है। तो देखो परिमेय संख्या वो होती है जो कि एक प्रकार से एकदम सीधा साधा संख्या हो, ना पॉइंट में हो, ना रूट में हो, ना किसी प्रकार से डिस्टर्ब्ड संख्या हो। तो देखो 5 का पावर जो 32 दिया है, पा-, फाइव रूट अंडर थर्टी टू जो दिया है, यही इसका सही जवाब है, क्योंकि 32 का मतलब होता है 2 का स्क्वायर 5। अब रूट के अंदर वन बाई फाइव है तो इसको आप वन बाई फाइव करोगे तो फाइव फाइव चला जाएगा, मतलब दो ही एकमात्र इस पूरे के पूरे आंसर्स में एक ऐसा संख्या है जो रेशनल नंबर है जो कंप्लीट फॉर्म में कितना है, 2 है। तो our right answer is option D which is root thirty two. अगला प्रश्न कह रहा है कि यदि कॉट अल्फा बराबर रूट टू प्लस वन है तो tan alpha minus cot alpha का मान कितना होगा। देखो बहुत आसान है, टेन के बारे में तो आप लोग जानते हो कि टेन का मतलब क्या होता है, वन बाई कॉट अल्फा होता है, फिर माइनस कॉट अल्फा है तो कॉट अल्फा लिख लेते हैं। ठीक है, तो कॉट अल्फा की जगह हम क्या लिख सकते हैं, one by root two plus one लिख सकते हैं तो है ना, तो लिख देंगे one by root two plus one. हम क्या कर रहे हैं, इसको रेशनलाइज कर दे रहे हैं। रेशनलाइज हमेशा माइनस से होता है तो माइनस से किया, माइनस कॉट, अ, अल्फा है तो फिर लिख दो root two plus one minus के अंदर है। ठीक है, अब जब कैलकुलेट करेंगे तो ऊपर में हो जाएगा कितना, ऊपर में हो जाएगा रूट टू माइनस वन और नीचे वाला तो ये ए, ए प्लस बी और ए माइनस बी मतलब A square minus B square root two का स्क्वायर टू और माइनस वन, तो टू माइनस वन तो वन ही हो जाना, तो ये तो नीचे में कुछ बचा नहीं। ऊपर में क्या हो जाएगा माइनस रूट टू और माइनस वन, ठीक है। इसके लिए हमने क्या किया, लिख दिया माइनस को रूट टू से गुना किया तो माइनस रूट टू, माइनस को वन से गुना किया माइनस वन, माइनस रूट टू से प्लस रूट टू चला गया, माइनस वन और माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस टू। आप देखो माइनस टू ही अपना जवाब भी है, जो है बिल्कुल सही और सटीक जवाब। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि एक लंबाई, इतनी लंबाई की छड़ है जिसको इतने लंबाई के बराबर टुकड़ों में काटा जाए तो कुल कितने छड़ प्राप्त होंगे। अरे भैया ये तो सबसे आसान प्रश्न है। हमने क्या किया कि इसको ले लिया और इसको भाग लगा दिया इससे। अब बस भाग लगा के आप देखो तो सही, आपको नौ आना ही आना है, क्योंकि नौ है इसका सही जवाब और डिवीज़न आप कर सकते हो, ऐसा है पूरा भरोसा हम सभी को। मित्रों हम आगे बढ़े उससे पहले हम आपको बता दें, हमारी टीम ने तैयार किया है आप लोगों के लिए ब्रह्मास्त्र। ये ब्रह्मास्त्र इसलिए है क्योंकि आपको इसके माध्यम से मिलेगा SSC CHSL, group D और रेलवे के सभी एग्जामिनेशन के बेसारे इंपॉर्टेंट प्रश्न जो आज तक टीसीएस ने पूछा है, जो रेलवे ग्रुप डी ने पूछा है। तो आप आज ही इस किताब को प्राप्त करें। कैसे प्राप्त करेंगे तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में, जहां आपको मिल जाएगा हमारे इस किताब को डाउनलोड करने का लिंक। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। Thank you friends, thank you.